नमस्कार, क्रांती ओरेसा में आपका स्वागत है राहुल अपनी पत्नी सीमा और अपनी मा के साथ रहता था गर्मियों की छुट्टी में राहुल की बुआ, फूफा अपने लड़के सोनों के साथ उनके घर रहने आये घर आते ही फूफा जी राहुल से बोले की यहां तो बहुत गर्मी है घर में कोई आक नहीं है क्या राहुल की माने बोला भाय साहब अभी कुछ दिन पहले ही राहुल ने अपने कमरे में आक लगवाया है यह सुनते ही फूफा जी अपने बेटे से बोले की सारा सामान राहूल के कमरें में ले गए राहूल और उसकी पत्नी सीमा चुप रहे क्योंकि उनने सोचा की कुछ दिनों की तो बात है इस तरह गुआ फूफा जी को राहूल के घर रहते एक महीना हो गया राहूल ने अपनी मा से पूछा की गुआ जी कब जाने वाली है हम कब तक ऐसे ही हॉल में सोकर अपना गुजारा करेंगे राहूल की मा बोली बेटा रिष्टेदारी का मामला है हम कुछ कह भी तो नहीं सकते राहूल की पत्नी सीमा बोली वह सब तो ठीक है लेकिन उनका छोटा लड़का सोनू सारा देन घर में उधम करता रहता है कल तो उसने हमारा नया सोफा बुरी तरह फार डाला राहुल इस बात पर बहुत गुसा हुआ कि नया सोफा फार दिया वो अपनी पत्नी से बोया तुम सोनू को ऐसा करने से रोकती क्यों नहीं सीमा बोली जब से बोया फूफा जी आये है कुछ-कुछ खाने की दिमान करते है जिससे मेरा और मा जी का सारा दिन तो रसोई में ही बीच जाता है राहुल ने कहा कि मैं अभी जाकर फूफा जी से पूछता हूँ कि वहां आखिर कब जाएंगे राहुल ने बातों बातों में फूफा जी से कहा कि एक महीना हो बया है आपके जॉब की छुटिया तो खत्म हो गई होंगी न फूफा जी बोले राहूल मैंने जॉब तो कब की छोड़ दी अब तो मैं बिजनेस करता हूँ और अब मैं इस शहर में भी कुछ बिजनेस खोलने की सोच रहा हूँ पहले इस शहर को अच्छे से समझ लूँ जिसमें 2-3 महीने तो लगी जाएंगे यह सुनकर राहूल समझ गया कि फूफा जी अभी जाने वाले नहीं है उसने यह बात अपनी पत्नी और मां को बताई सीमा बोली जब गी सीधी उंगली से नहीं निकलता तो उंगली टेड़ी करनी पड़ती है इनके साथ भी कुछ हैसा ही करना होगा आप यह काम अब मुझ पर छोड़ दीजिए उसी रात बोवा और फूफा जी छट पर थे तभी उनका लड़का सोनू चिलाता हुआ उनके पास गया और बोला कि मैंने अभी एक चुड़ल को देखा है तभी एक चुड़ल वहां आ गई और बोवा और फूफा जी को बोली कि तुम में से कौन पहले मेरा भूजन बनना चाहेगा चुड़ल को देखकर वह बहुत दर गई और उस घर से भाग गए उनके जाने के बाद सीमा ने अपना चुड़ल का मुखोटा उतारा बोवा के परिवार के जाने के बाद सबने चैन की सास लिए सीमा की सास ने सीमा से कहा कि तू तो बड़ी अच्छी चुड़ल बनती है यह कहकर सब होसने लगे नेतिक शिक्षा इस कहानी से हमें यह सीक मिलती है कि हमें किसी भी रिष्टे का गलत फाइदा नहीं उठाना चाहिए जिस तरह बोवा के परिवार ने अपनी रिष्टेदारी का गलत फाइदा उठाया और दूसरों को परेशान किया